संगीत में ek taal और चौताल या Chaar Taal मुख्य तालों में से हैं। दोनों में समानता ये है कि दोनों ही तालें ek taal और Chaar Taal बारह मात्राओं की तालें हैं। विभाग भी सेम है दोनों में, हर दो मात्रा के बाद एक एक विभाग है। पहली, पांचवी, नौवीं और ग्यारह मात्रा पर ताली और तीन और सातवीं मात्रा पर खाली दोनों ही तालों में है। ये तो हो गई समानता। तो अंतर क्या है दोनों तालों में? अंतर है ठेके का अंतर है, दोनों तालों के बोल अलग अलग हैं, जबकि मात्राएं दोनों में बारह ही हैं। लेकिन जब ये पखावज या तबले पे बजेगी तो उसका जो साउंड होगा वो डिफरेंट होगा, क्योंकि उसका जो बोल है वो दोनों तालों के अलग अलग हैं। चलिए Chaar Taal की बात करें। Chaar Taal को बोलते हैं खुली हुई ताल। इसके जो शब्द हैं, इसके जो बोल हैं वो खुले हुए हैं। ये ज़्यादातर ध्रुपद में बजती है। Chaar Taal तबले और पखावज दोनों पर ही बजती है। ये मीडियम और स्लो स्पीड में बजती है और इसके जो बोल हैं इनको बोलते हैं खुले बोलों की ताल। Chaar Taal का ठेका है धा धा दिन ता किट धा दिन ता तिट कत गदी गन। अब बात करते हैं ek taal की। ये छोटे ख्याल में बजती है, बड़े ख्याल में बजती है और रविंद्र संगीत में भी बजती है। छोटे ख्याल यानी द्रुत या फास्ट स्पीड में बजेगी और बड़े ख्याल यानी विलंबित या स्लो स्पीड में बजेगी। तो इसका मतलब ये दोनों ही स्पीड्स में बजती है। Ek Taal तबले पर ही बजाई जाती है, तो इसका मतलब ये द्रुत और विलंबित दोनों में ही बजाई जाती है और इसके बोलों को कहते हैं बंद बोल। बस यही अंतर है दोनों तालों में। Ek Taal का ठेका है धिन धिन धागे तिरकिट तू ना कत्ता धागे तिरकिट धी ना।
तो अब आप समझ गए कि दोनों तालें काफ़ी समानांतर होते हुए भी काफ़ी अलग अलग तालें हैं। दोनों के विभाग सेम हैं, दोनों में मात्राएं सेम हैं, ताली और खाली भी उसी जगह पर है दोनों में, लेकिन फिर भी ये काफ़ी भिन्न भिन्न तालें हैं। Thank you so much for being with me. नमस्ते।